देश के हर हिस्से से खेहर की तस्वीरें सामने आई हैं और इसी दोरान लाखों लोग इसकी चपेट में आ रहे हैं जिनमें से कई हमेशा हमेशा के लिए अपनों को छोड़ कर चले गए लेकिन कोरोना से जंग में देश भर से ऐसी तस्वीरें भी सामने आई जिसने लोगों का नाकीबल होसला बढ़ाया, बलकि यह एहसास भी कराया कि इस जंग में आकिरका कोरोना की हार ही होगी. होसले बढ़ाने वाली ऐसी खपरोंने कोरोना की खिलाफ जंग में देश का मनोबल बढ़ाया है. का बीड़ा उठा लिया कि दोनों ने ऐसे लोगों तक खाना पहुंचाने की थानी जिनकी घर के जादा तर मेंबर कोरोना की चपेत में हो और घर में खाना बनाने वाला कोई ना हूँ मनकाल में जहां तमाम लोग आक सीजन की कमी से और अस्पितालों में सुभधाओं के लिए जूज रहे हैं दवाईयों के लिए जूज रहे हैं वहीं कई ऐसे लोग हैं जो कि तमाम जरूत मंदों की मदद भी कर रहे हैं ऐसे ही हैं योगी सरकार के कैबिनिट मंतरी मंतरी कोपाल गुप्ता नंदी जी का जन्दिन था उस दिन उन्हों ने एक अभियान की शुरुवात की कि तमाम लोग जो संक्रिमित हो जाते हैं और उनको भोजन नहीं मिल पाता पूरा का पूरा परिवार संक्रिमित रहता है ऐसे में कोई घर में भोजन देने वाला नहीं होता है ऐसे जरूत मन्द लोगों के लिए आप आगे आये हैं और आपके किचन में खाना बनता है और आप देख सकते हैं कि किस तरह से पूरी शुद्धता से सफाई से किस तरह ये खाना बनता है और आज जब कि मंतरी जी खुद प्रियागराज में है तो वो खुद इस भोजन को पैक कर रहे हैं, अपने हाथों से वो पैक कर रहे हैं और जो शहर की प्रथम नागरिक हैं, मेर अभिलाशा गुपता नंदी जी जो की उनकी पत्नी है, वो खुद अपने हाथों से इस भोजन को पैक कर रही है। नंदी सेवा संस्थान ने शुरू किया और आज लगभग साड़े साथ हजाल लोगों को तक हम पहुंच पाए हैं और लगभग हमने आठ साड़े आठ सो परिवारों को जोड़ा है इससे